नमस्कार स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल mint study में। आपका जो 60 डेज़ का Smart course है उसका आज सातवां क्लास है, यानी day 7 और क्लास 7। आज का हमारा टॉपिक होगा स्टैटिक जीके के ऊपर। आज हम पढ़ेंगे Dams in India, मतलब भारत के जो डैम्स है वो कौन से राज्य में स्थित है और कौन से नदी के ऊपर स्थित है, वो सारे हम पढ़ेंगे, जो कि आपके स्टैटिक जीके में। और ये एग्ज़ाम जैसे कि Tsr, Tripura police constable, Ldc, Mts, Indian Army, सभी एग्ज़ाम्स के लिए जनरल अवेयरनेस या फिर general knowledge बहुत ज़रूरी है। और उसमें से ये एक टॉपिक है स्टैटिक जीके, जिसमें से ये एक टॉपिक है Dams in India. तो आज हम इसी को पढ़ेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप प्लीज़ जो भी आज नए हैं वो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर दें और हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते। तो सबसे पहले डैम है क्या, इसके बारे में थोड़ा सा जानना होगा। तो dam is a barrier, dam is a barrier constructed to store water, मतलब एक बैरियर है जो कि वाटर स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता है। The resulting reservoir being used in the generation of electricity and irrigation, मतलब पावर जनरेट करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए या फिर इरिगेशन पर्पस के लिए, मतलब इरिगेशन पर्पस के लिए, मतलब जो है खेत है वहाँ पर पानी पहुँचाने के लिए। ये देखिए ये नदी है और ये उसके ऊपर बना हुआ डैम और यहाँ से फ्लो करता है, जहाँ पर हमें पानी की ज़रूरत है वहाँ पर ये पानी जाता है। ठीक है, तो आज का पहला सवाल है the highest dam of India Tehri dam, मतलब भारत का सबसे ऊंचा डैम है Tehri dam, is situated on which river, मतलब किसके, किस रिवर के ऊपर, किस नदी के ऊपर बना हुआ है? सुतलेज, गंगा, भागीरथी या फिर अलकनंदा। आंसर है भागीरथी रिवर। टेहरी डैम जो कि भारत का सबसे ऊंचा डैम है वो भागीरथी रिवर के ऊपर बना हुआ है। और ये है वो डैम टेहरी डैम, भारत का सबसे ऊंचा डैम टेहरी डैम। और ये बना हुआ कहाँ पर है? भागीरथी रिवर के ऊपर। और ये, ये है उत्तराखंड स्टेट में। तो रिवर पूछे, नदी पूछे तो भागीरथी नदी, और स्टेट पूछे तो उत्तराखंड। अगला सवाल है Srisailam dam is located in which state? Srisailam dam कौन से राज्य में है? आंसर होगा इसका आंध्र प्रदेश। यह है वो श्रीशैलम डैम जो कि आंध्र प्रदेश में है और इस ये स्थित है कृष्णा नदी के ऊपर, कृष्णा नदी के ऊपर बना हुआ है। आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के ऊपर श्रीशैलम डैम बना हुआ है।
अगला सवाल है, Baglihar dam is situated on which river? Baglihar dam किस नदी के ऊपर बना हुआ है? झेलम, रवि, सुतलेज या फिर चेनाब? आंसर है चेनाब। और यह है वो डैम बगलिहार डैम जो कि बना हुआ है चेनाब नदी के ऊपर और यह है जम्मू एंड कश्मीर में, Jammu and Kashmir union territory में बना हुआ है बगलिहार डैम चेनाब रिवर के ऊपर, चेनाब नदी के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, Ukai dam is located in which state? Ukai dam किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, गुजरात या फिर तेलंगाना? तो उकाई डैम है गुजरात में। और ये देखिए, ये है वो उकाई डैम जो कि गुजरात में है, ताप्ती नदी के ऊपर। गुजरात से फ्लो करती हुई नर्मदा या ताप्ती एक ही साथ लगभग फ्लो फ्लो करती है, तो ताप्ती नदी के ऊपर है उकाई डैम। अगला सवाल है, Idukki dam is located in which state? Idukki dam कहाँ पर स्थित है, कौन से राज्य में है? कर्नाटका, केरला, तेलंगाना या फिर तमिलनाडु? इदुक्की नाम से ही समझ आता है कि ये साउथ इंडियन नाम है, तो सारे के सारे ऑप्शंस में ही साउथ इंडियन स्टेट्स है, तो आंसर है इसका केरला। केरला में है इदुक्की डैम। और ये है इदुक्की डैम, बहुत ही सुंदर, ये देखिए नेचुरल। तो ये ये है इदुक्की डैम के ऊपर बना हुआ, पेरियार रिवर के ऊपर बना हुआ इदुक्की डैम। ये पेरी पेरियार रिवर है और ये है इदुक्की डैम। और यहाँ से फ्लो करता है, जहाँ पर हमें पानी ले जाना है वो हम काम करते हैं डैम की तरह। तो ये है पेरियार रिवर के ऊपर और ये है केरला स्टेट में। इदुक्की डैम है पेरियार रिवर के ऊपर और केरला स्टेट में। अगला सवाल है, Ujjani dam is located in which state? Ujjani dam कहाँ पर स्थित है? तो आंसर होगा इसका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में है उज्जैनी डैम। यह है वो उज्जैनी डैम जो कि भीमा रिवर के ऊपर बना हुआ है। भीमा रिवर के ऊपर बना हुआ डैम है उज्जैनी डैम जो कि महाराष्ट्र में है। अगला सवाल है, Gandhi Sagar dam is located in which state? Gandhi Sagar dam कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर गुजरात? तो आंसर होगा इसका मध्य प्रदेश। गांधी सागर डैम मध्य प्रदेश में है। तो ये है वो डैम गांधी सागर डैम, और ये बना कहाँ पर है? चंबल रिवर के ऊपर, चंबल नदी के ऊपर बना हुआ है और ये मध्य प्रदेश में है। ठीक है, ये है वो चंबल रिवर, चंबल रिवर, और ये डैम का नाम है गांधी सागर डैम। ठीक है, चंबल रीजन में है, मध्य प्रदेश में।
अगला सवाल है the longest dam of India Hirakud dam. Bharat का सबसे लंबा डैम, ये भी बताया था मैंने। भारत का सबसे लंबा डैम है Hirakud dam is situated on which river. कौन से नदी के ऊपर बना हुआ है? गंगा, महानदी, गोदावरी या फिर कृष्णा? तो भारत का सबसे लंबा डैम हीराकुद डैम बना हुआ है महानदी के ऊपर। तो ये है भारत का सबसे लंबा डैम हीराकुद डैम, और ये है महानदी के ऊपर बना हुआ, और ये उड़ीसा स्टेट में है। हीराकुद डैम जो कि भारत का सबसे लंबा डैम है वो महानदी के ऊपर बना हुआ है और उड़ीसा स्टेट में है। ये वाला है महानदी। अगला सवाल है Mettur dam is situated on which river. Mettur dam कौन से नदी के ऊपर बना हुआ है? गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा या फिर कावेरी? तो आंसर होगा कावेरी। कावेरी नदी के ऊपर मेट्टूर डैम बना हुआ है। यह है वो मेट्टूर डैम जो कि तमिलनाडु में है। कावेरी नदी के ऊपर तमिलनाडु में बना हुआ है मेट्टूर डैम। अगला सवाल, Somasila dam is located in which state. Somasila dam कौन से राज्य में बना हुआ है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु या फिर केरला? तो सोमासिला डैम है आंध्र प्रदेश में। यह है वो डैम सोमासिला डैम। और ये नदी देखिए बहुत ही क्लीन है, पेन्नार रिवर इसका नाम। तो सोमासिला डैम पेन्नार रिवर के ऊपर बना हुआ है और स्टेट है आंध्र प्रदेश। नेचुरल ब्यूटी के बहुत ही पास। अगला सवाल, Uri dam is situated on which river. ये तो सभी को पता होगा कि उरी डैम कौन से राज्य में है, क्योंकि उरी फिल्म भी निकला था एक, जो कि सर्जिकल स्ट्राइक के ऊपर बना हुआ था उरी फिल्म। तो उरी है जम्मू कश्मीर में। तब जम्मू कश्मीर में उरी डैम है, लेकिन उरी डैम कौन से नदी के ऊपर बना हुआ है? इंडस, सतलज, झेलम या फिर चेनाब? तो आंसर है झेलम। झेलम नदी के ऊपर बना हुआ है उरी डैम। तो ये है उरी डैम, उरी डैम जो कि बना हुआ है झेलम रिवर के ऊपर। झेलम रिवर के ऊपर स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर, और ये पूरा इलाका है उरी रीजन। अगला सवाल है Maithon dam is located in which state. Maithon dam कौन से स्टेट में है, कौन से राज्य में है? आंसर होगा इसका झारखंड। झारखंड राज्य में मैथुन डैम लोकेटेड है।
और ये है उसका ये है मैथुन डैम जो कि बाराकर रिवर के ऊपर है झारखंड में। नदी इसका इम्पोर्टेंट नहीं है, इसका इम्पोर्टेंट है राज्य, झारखंड में है मैथुन डैम। इंद्रावती डैम कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर महाराष्ट्र? आंसर होगा इसका उड़ीसा। उड़ीसा में है इंद्रावती डैम। यह है इंद्रावती डैम जो कि इंद्रावती रिवर के ऊपर बना हुआ है। इंद्रावती डैम इंद्रावती नदी के ऊपर ही बना हुआ है और ये उड़ीसा में है। तो इसका नदी नहीं पूछेगा, इसका स्टेट पूछेगा। तो इंद्रावती डैम है उड़ीसा में। तो अगला सवाल है रिहान डैम या फिर गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम। तो एग्जाम में आपसे रिहान डैम भी पूछ सकता है या फिर गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम भी पूछ सकता है। तो ये कौन से राज्य में है? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश? तो रिहान डैम है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश राज्य में रिहान डैम बना हुआ है। यह है वो रिहान डैम जो कि रिहांड रिवर के ऊपर ही बना हुआ है और उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, तो रिहान डैम पूछे या फिर गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम पूछे, दोनों एक ही है और दोनों रिहांड रिवर के ऊपर बना हुआ है और उत्तर प्रदेश में है। नदी इसका इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन राज्य है, उत्तर प्रदेश में स्थित है ये। अगला सवाल, Nagarjuna Sagar dam is situated on which river? Nagarjuna Sagar कौन से नदी के ऊपर बना हुआ है? गोदावरी, कावेरी, महानदी या फिर कृष्णा? इस इस डैम का नदी और स्टेट दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आंसर है इसका कृष्णा नदी। कृष्णा नदी के ऊपर बना हुआ है नागार्जुना सागर डैम। तो ये है नागार्जुना सागर डैम और ये बना हुआ है कृष्णा नदी के ऊपर। और ये स्टेट पूछे तो तेलंगाना, तेलंगाना स्टेट में बना हुआ है, कृष्णा रिवर के ऊपर बना हुआ है Nagarjuna Sagar dam. So that's it for today. आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं इस सारे क्लासेस के स्टडी नोट्स पाने के लिए। आप हमारे फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं। सारे के सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए। Thank you guys.